नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आज की बड़ी खबरें मुख्य समाचारों में आप तक पहुंचाएँगे इस वीडियो में एक एक करके हर एक बड़ी खबर। इन खबरों में जानेंगे एनडीए टूटा, जयंत चौधरी ने खुली चुनौती दे दी बीजेपी को, अपडेट जानेंगे। दूसरी तरफ सुल्तानपुर एनकाउंटर पे भड़के हैं राहुल गांधी, अखिलेश यादव पहले ही इस मामले पे हमलावर दिख रहे हैं। तो दूसरी तरफ दोस्तों जानेंगे प्रशांत किशोर का बड़ा दावा, राहुल गांधी कब बनेंगे पीएम, कर दी बड़ी भविष्यवाणी। जानिए इसी प्रकार की हर एक बड़ी खबर बनी रही है साथ में। दोस्तों आप भी मानते हैं लोकसभा चुनाव के बाद से राहुल गांधी की लोकप्रियता में जबरदस्त इजाफा हो रहा है, तो एक वीडियो को लाइक कीजिएगा, समर्थन दर्ज करवाइएगा। दोस्तों पहली अपडेट जानते हैं मंगेश यादव एनकाउंटर को लेकर। जी हां दोस्तों, आ रही है ताजा बड़ी खबर, कौन जिएगा कौन नहीं। राहुल गांधी ने उठाई यूपी सरकार पर सवाल, बोले फैसला अदालत करेगी या पुलिस। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में मंगेश यादव एनकाउंटर को लेकर लगातार सियासी माहौल गर्म है। वहीं दोस्तों विपक्षी दल बीजेपी को निशाने पर ले रहे हैं। इसी बीच एलओपी राहुल गांधी का बयान आया है। राहुल गांधी ने कहा है कि बीजेपी शासित राज्यों में कानून और संविधान की खुलेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। जिन लोगों पर कानून व्यवस्था का पालन कराने का यहाँ पर दायित्व है, वह इस दायित्व से अब भाग रहे हैं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट में लिखा, सुल्तानपुर में हुए मंगेश यादव के एनकाउंटर ने फिर साबित किया कि बीजेपी रूल ऑफ लॉ पर विश्वास ही नहीं करती। दोस्तों आपको बताते चलें, इस पूरे मामले पर अखिलेश यादव भी हमलावर हैं और आरोप लगा रहे हैं कि जाति देखकर गोली मारी गई, यादव होने की वजह से गोली मारी गई। यहाँ पे दोस्तों अखिलेश यादव के बाद राहुल गांधी भी योगी सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं। यहाँ दोस्तों केंद्र में एनडीए से एक पार्टी के अलग होने की काफी चर्चा हो रही है। इस पार्टी का नाम है आरएलडी, जो कि यहाँ पे जयंत चौधरी के नेतृत्व वाली आरएलडी के हालिया बयानों से बीजेपी की चिंता बढ़ गई है। दरअसल आरएलडी के प्रवक्ता रोहित जायसवाल ने पहलवान और अब कांग्रेस नेता विनेश फोगाट को लेकर बीजेपी नेताओं को स्पष्ट चेतावनी दी। उन्होंने यहाँ पर बीजेपी नेताओं को चेतावनी देते हुए कहा कि विनेश फोगाट के खिलाफ उनकी पार्टी एक भी शब्द बर्दाश्त नहीं करेगी। बता दें विनेश फोगाट कांग्रेस में शामिल हुई, उसके बाद बीजेपी नेताओं को ये बात रास नहीं आ रही है। भाजपा के नेता आरोप लगा रहे हैं कि पहलवानों का प्रदर्शन पूरी तरीके से कांग्रेस की साजिश था। आरएलडी के पास यहाँ पर दोस्तों नौ विधायक हैं जो कि यूपी सरकार को समर्थन दे रहा है और दो सांसद हैं जो केंद्र में समर्थन दिए हुए हैं। दोस्तों आपको बताते चलें, इस पूरे मामले पे आरएलडी के यहाँ पे तेवर बदले बदले नजर आ रहे हैं और यहाँ पे बीजेपी नेताओं से स्पष्ट चेतावनी और सख्त लहजे में आरएलडी ने कह दिया है कि विनेश फोगाट के खिलाफ एक शब्द भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, जिसके बाद से बीजेपी की टेंशन और भी बढ़ गई है।
हरियाणा बीजेपी में घमासान की स्थिति देखी जा रही है। बीते 24 घंटे में ताबड़तोड़ इस्तीफे। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चाहें, टिकट न मिलने को लेकर बीजेपी में घमासान की स्थिति है। इसी क्रम में जो ताजा अपडेट आ रही है, बताते चलें, नाराज नेता सीमा गैबीपुर ने सभी पदों से इस्तीफा दिया है। जी हाँ, हरियाणा विधानसभा चुनाव में जिन बीजेपी नेताओं को टिकट नहीं मिला है उनकी नाराजगी देखने को मिल रही है और वह पार्टी छोड़ रहे हैं। इसी क्रम में दोस्तों कई इस्तीफे हुए ताबड़तोड़ तरीके से। बीजेपी आला कमान को समझ नहीं आ रहा है कि डैमेज कंट्रोल किस प्रकार किया जाए। पहली लिस्ट सड़सठ उम्मीदवारों की जारी हुई है। नब्बे में से सड़सठ उम्मीदवार घोषित किए बीजेपी ने, जिसके बाद से ये घमासान लगातार दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। ये बागी नेता यहाँ पे दोस्तों मांग कर रहा है कि टिकट उन्हें दिया जाए, लेकिन ऐसा ना करके बाहर से आए व्यक्तियों को टिकट दिया गया। गैर पार्टियों से बीजेपी में शामिल हुए लोगों को टिकट देने से काफी नाराजगी बढ़ी, जिसके चलते इन लोगों ने फैसला लिया है कांग्रेस पार्टी में जाने का। इस्तीफा देकर ये सभी कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। दोस्तों ये ताजा बड़ी खबर निकल के आई है। अगली अपडेट की ओर चलते हैं। कांग्रेस से टिकट मिलने के बाद विनेश फोगाट का बड़ा बयान आया है। जुलाना से कांग्रेस का टिकट मिलने के बाद विनेश फोगाट बीजेपी पर हमलावर दिखी। जी हां, विनेश फोगाट ने कहा कि जिस तरह एक खिलाड़ी के रूप में अपने प्रदर्शन से प्रदेश और देश का मान बढ़ाया, उसी समर्पण और जोश के साथ जुलाना हलके के विकास के लिए काम करूंगी। यहाँ पे दोस्तों जुलाना से इन्हें मैदान में उतारा है, टिकट दिया है कांग्रेस पार्टी ने, जिससे कि बीजेपी में खलबली मच गई है। बीजेपी नहीं चाहती थी कि विनेश फोगाट कांग्रेस में शामिल हो, लेकिन अचानक से उन्होंने ये फैसला लिया, जिसके बाद बीजेपी एकदम से बैकफुट पे दिखाई दे रही है। आपको बताता चले दोस्तों, इस बार बीजेपी के लिए हरियाणा विधानसभा चुनाव में कहाँ से चुनौतियां हैं। एक तरफ किसान है, जाट है, दूसरी तरफ पहलवानों ने मोर्चा पहले ही खोल रखा है। इसी के साथ दोस्तों आपको बताते चले, विनेश फोगाट को चुनौती देने के लिए बृजभूषण शरण सिंह चुनावी मैदान में दिखेंगे। जी हाँ, बीजेपी के पूर्व सांसद यहाँ पर स्पष्ट कर चुके हैं कि वह विनेश फोगाट के खिलाफ हरियाणा विधानसभा चुनाव के दौरान प्रदर्शन करेंगे और यहाँ पर दोस्तों प्रचार भी करेंगे। विनेश फोगाट को लेकर यहाँ पर बृजभूषण के बिगड़े बोल, जिसके बाद बजरंग पुनिया ने भी उन्हें खासा जवाब दिया है। अमित शाह और राहुल गांधी दोस्तों एक साथ आमने सामने नजर आ रहे हैं। आप सभी को बताते चलें, अमित शाह के खिलाफ राहुल गांधी की टिप्पणी मामले में स्पेशल कोर्ट में सुनवाई हुई। जी हां, बीजेपी के तत्कालीन राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह के खिलाफ टिप्पणी मामले में बीते शनिवार को एमपी एमएलए कोर्ट के विशेष न्यायाधीश ने यहां पर सुनवाई की। आपको बताते चलें, मामले में राहुल गांधी की पेशी से व्यक्तिगत छूट की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। राहुल गांधी की ओर से अधिवक्ताओं ने कोर्ट से प्रति उत्तर देने के लिए समय की मांग की। 21 सितंबर को अगली सुनवाई तारीख निर्धारित की गई है। दोस्तों आपको बताते चलें, राहुल गांधी के खिलाफ इस प्रकार के मानहानि के कई मामले बीजेपी आरएसएस कार्यकर्ताओं ने दायर करा रखे हैं, जिससे कि राहुल गांधी को चौतरफा घेरा जा सके।
और इसी क्रम में यह भी एक सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। राहुल गांधी के बयान को लेकर तोड़ मरोड़ के उसे कोर्ट में पेश किया गया और अब दोस्तों यहाँ पर उनके खिलाफ वारंट जारी करने का आग्रह भी किया जा रहा था, लेकिन दोस्तों इस मामले में सुनवाई की तारीख 21 सितंबर तय कर दी गई। हरियाणा में हो गया है इंडिया गठबंधन सफल। जी हां दोस्तों, हरियाणा में तीन सीटों पर समाजवादी पार्टी उतारेगी अपने उम्मीदवार, कांग्रेस को सौंपी है अखिलेश यादव ने लिस्ट। आपको बताते चलें, आम आदमी पार्टी से जहां गठबंधन में पेच फंस रहा है कांग्रेस का, वहीं दोस्तों समाजवादी पार्टी ने यहां पर अपनी सहमति दी है, मात्र तीन सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। दोस्तों जिस प्रकार से यहाँ पे इंडिया गठबंधन ने शानदार जीत हासिल की है, लोकसभा चुनाव के दौरान बीजेपी को बहुमत पाने से रोका, वहीं अब हरियाणा में भी वही फॉर्मूला अपनाया जा रहा है। आपको बताते चलें, सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने तीन सीटों पर अपने उम्मीदवारों की लिस्ट कांग्रेस को सौंपी है। इससे पहले दोस्तों सपा की हरियाणा यूनिट ने जाट, यादव और मुस्लिम बहुल बारह सीटों पर चुनाव लड़ने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन कांग्रेस इतनी सीटें सपा को देने को पक्ष में नहीं थी। इस पर अखिलेश यादव ने हरियाणा में सपा के तीन सीटें मांगी थी, जिस पर सहमति बन गई है। दोस्तों चुनावी रणनीतिकार से अब यहाँ पर नेता बने प्रशांत किशोर ने राहुल गांधी को लेकर दिया बड़ा बयान, बोले मोदी का विकल्प के तौर पर उभर कर सामने आए हैं राहुल गांधी। जी हाँ दोस्तों, एक टीवी शो में इंटरव्यू के दौरान प्रशांत किशोर ने राहुल गांधी को लेकर बड़ी बात कही। जब एंकर ने उनसे राहुल गांधी के बारे में पूछा क्या भविष्य में आप इन्हें प्रधानमंत्री के तौर पर देखते हैं, तो यहाँ पर प्रशांत किशोर का जवाब काफी चौंकाने वाला था। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी के नेतृत्व में निन्यानवे सीटें जीतना दिखाता है कि एक नेता के रूप में राहुल गांधी उस स्तर से पहुंच गए हैं जहां पर वह प्रधानमंत्री को सीधे टक्कर दे सकते हैं। राहुल गांधी की लोकप्रियता में इस कदर इजाफा हुआ है जिससे वह जनता के बीच जा रहे हैं, उनसे मुलाकात कर रहे हैं, उनका जनसंपर्क अभियान ही यहाँ पे उनकी लोकप्रियता का मुख्य कारण है। यहाँ पे प्रशांत किशोर बोले हैं, राहुल गांधी ने खुद को स्थापित किया है और यही बीजेपी के लिए चिंता का विषय बन गए हैं। देख सकते हैं बीजेपी की चिंताएं दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं क्योंकि राहुल गांधी का कद बढ़ रहा है, ये कहना है प्रशांत किशोर का। दोस्तों ये थी आज की बड़ी खबरें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।